अगर आप मैथमेटिक्स को पसंद नहीं करते और हमेशा उसको गाली देते रहते हो तो प्लीज़ ऐसा मत करो। देखो, मैथमेटिक्स के साथ मेरा खून का रिश्ता नहीं है और ना मुझे ये पसंद है। फिर भी मैं तुमसे विनती कर रहा हूँ, प्लीज़ बोल रहा हूँ तो मेरी बात में थोड़ी सच्चाई तो ज़रूर होगी। इसमें उसकी कोई गलती नहीं है। वो खुद ऐसा नहीं है, उसे ऐसा बनाया गया है और आज यही मैं तुम्हें साबित करने वाला हूँ। Root of Unity क्या होता है? किसी नंबर का अगर कोई पॉजिटिव पावर करने से आंसर हमें वन मिलता है तो वो नंबर रूट ऑफ़ यूनिटी कहलाता है। यूनिटी मतलब वन। ऐसे ही Cube Root of Unity वो नंबर होता है जिसका पावर थ्री करने से आंसर वन होता है। तो बताओ, ऐसा कौन सा नंबर है जिसका क्यूब करने से या पावर थ्री करने से आंसर वन होगा? अब अगर तुम 16 साल से कम स्कूल में पढ़ रहे नाजुक कली या कला हो, जिसके मैथ्स टीचर ने आज तक छुट्टी नहीं ली तो तुम कहोगे वन। वन एक ऐसा नंबर है जिसका क्यूब करने से आंसर वन होता है, जो सही भी है। बात यहीं ख़त्म हो जानी थी, पर मानवता का विकास करने के चक्कर में कुछ महापुरुष जैसे लोगों ने इसको भी टुनटुन मौसी के लड्डू की रेसिपी जितना कॉम्प्लेक्स बनाने की पूरी कोशिश की। हाँ वही, जो कोई और नहीं बना पाता। जानते हो इसका रिज़ल्ट क्या निकला? दो ऐसे नंबर जिनका ठिकाना इस पूरी दुनिया के बाहर, चाँद के पार, प्लूटो के आगे, एंड्रोमेडा गैलेक्सी से भी दूर, पूरे ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स में तो क्या, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी जाने वाली नंबर लाइन पर भी नहीं था। जानता हूँ ये थोड़ा जल्दी है, पर शायद तुम सोच रहे होगे कि फिर इन्होंने इसे कैसे ढूंढा। तो सुनो, ऐसा पाप करने के लिए तुम्हें अलजेब्रा के काले अंधेरे रास्तों पर चलना पड़ेगा। सबसे पहले तुम्हें z cube equals one equation लेना है। क्या बोला? ये z क्या है? Z वही सारे नंबर है जिनका क्यूब करने से आंसर वन मिलेगा। पक गया हूँ यार x को मानते मानते। अब ज़िंदगी में थोड़ा चेंज चाहता हूँ। मैं तो कहता हूँ तुम भी x को छोड़ो और बाकी लेटर्स को अपनाओ। साला मोनार्की नहीं है, सबका हक है वेरिएबल बनने का। मैं तो कुछ दिन बाद अंगा और इया भी मानने वाला हूँ। पहले से बता रहा हूँ, तुम लोग चौंकना मत। तो z cube equals one हमने अपना इक्वेशन माना। अब दोनों साइड वन माइनस करते हैं। लेफ़्ट हैंड साइड में आ जाएगा z cube minus one और राइट हैंड साइड में आ जाएगा ज़ीरो, क्योंकि वैसे भी अकेले ये दोनों कुछ नहीं उखाड़ पाएँगे। अब वन के प्लेस पे तुम वन लिखो या वन क्यूब, कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। तो अपनी सुविधा अनुसार वन क्यूब लिख लेते हैं। जैसे a square minus b square का formula a plus b into a minus b होता है, वैसे ही a cube minus b cube का formula a minus b into a square plus a b plus b square होता है। इसको यूज़ करने के बाद जो इक्वेशन हमें मिलेगा वो है z minus one into z square plus z plus one equals zero. यहाँ ब्रैकेट में दो वुड बी नंबर का मल्टीप्लिकेशन ज़ीरो के बराबर है। हाँ वुड बी अभी तो हुए नहीं ना, अभी तो वेरिएबल के फॉर्म में है। और ये तभी पॉसिबल है जब कम से कम इन दोनों में से कोई एक नंबर ज़ीरो हो।
ये नंबर तो तभी ज़ीरो होगा जब z one हो। इसे तो हम पहले से ही जानते हैं। पर क्या होगा जब ये ज़ीरो हो? इसे सॉल्व करने के लिए हम यूज़ करेंगे ब्रह्मगुप्त फार्मूला का, जिसे डिटेल में देखना है तो यहाँ देखो और शॉर्ट में देखना है तो यहाँ देखो। सारी वैल्यूज़ को अपनी अपनी जगह रखने के बाद z हमें एक कॉम्प्लेक्स नंबर जैसा दिखाई देगा। ये रूट में माइनस थ्री को हम रूट थ्री इंटू आई भी लिख सकते हैं, जहाँ आई है रूट माइनस वन। ये दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर है, जो हमेशा साथ में रहते हैं। इन्हें अलग करना नामुमकिन है। तो फाइनली यही है वो तीन नंबर जिनका क्यूब करने से आंसर हमें वन मिलेगा। ऊपर वाले से दुआ है कि ये तीन ही रहें, इसके आगे और ना निकले। मैं जानता हूँ ऐसे कई लोग होंगे जिनकी जांच पड़ताल इससे आगे भी जारी होगी, पर वो जितनी भी कोशिश करें उन्हें कोई रास्ता ना दिखे और वो घूम फिर के यहीं आ जाए। अब देखो यार, इतना करने के बाद मैं इन्हें क्यूब करके चेक नहीं करूँगा। वो तुम ये वाला फार्मूला यूज़ करके खुद ही चेक कर लो। चलो अच्छा तुम्हारे लिए एक कर देता हूँ। ये लो, हो गया। समय हो गया है ब्रेक का। लेते हैं बहत्तर घंटे का छोटा सा ब्रेक, तब तक आप कहीं जाइएगा नहीं। मिलते हैं ब्रेक के बाद।